हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Quality Education के इस प्लेटफॉर्म पर। आज का वीडियो बहुत ही इम्पोर्टेंट वीडियो है। आज इस एक वीडियो में मैं भारत के जो भी संवैधानिक पद पर या जो भी महत्वपूर्ण पद है उस पर जो प्रथम व्यक्ति रहे उसको मैंने एक साथ कलेक्शन किया और एक साथ सारे उनको लिख दिया है। इसी तरह राजस्थान के भी जो इम्पोर्टेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं जो प्रथम किसी पद पर व्यक्ति रहे उनके बारे में, तो पूरा एक थोड़ा सा आज का ये वीडियो लंबा हो सकता है। मैं डिटेल में इन सभी के बारे में बताऊंगा कि पहले व्यक्ति कौन रहे। तो ये वीडियो एक वीडियो में आपको सारा कलेक्शन एक साथ मिल जाएगा और एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो आज आपके सामने है। तो इसको शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट। आप में से बहुत सारे साथियों की ऐसी डिमांड आ रही थी कि सर patwar के केवल फुल लेंथ टेस्ट हमें अवेलेबल करा दो और उसकी प्राइस के भी आप बात कर रहे थे। तो लास्ट टाइम अब चल रहा है, लास्ट टाइम पर हमने अभी जो patwar की हमारी जो मेन टेस्ट सीरीज चल रही थी उसमें जो लास्ट के फुल लेंथ टेस्ट थे हमने उनका एक अलग सेक्शन बना दिया है, उनको अलग से अवेलेबल करा दिया है। उसमें भी फुल लेंथ टेस्ट में भी सिर्फ जो फुल लेंथ टेस्ट के साथ साथ मैंने इंपॉर्टेंट जो लास्ट के पांच वीडियो हमारे थे जिसमें हमने केवल पूरे राजस्थान जीके के अलग से टेस्ट बनाया था, इंडिया जीके का अलग से टेस्ट बनाया था, वो भी इसमें मैंने ऐड कर दिया है। तो patwar का अब हमने एक अलग सेक्शन बना दिया है ऐप के अंदर, जिसमें पांच टेस्ट तो ऐसे हैं जिसमें दो टेस्ट में आपको केवल राजस्थान जीके के सारे सवालों का कलेक्शन मिल जाएगा। दो टेस्ट में आपको जो इंडिया जीके का है उसका टेस्ट आपको मिल जाएगा दो टेस्ट में, और एक टेस्ट इसमें ऐसा है जिसमें हमने मैथ्स, रीजनिंग, हिंदी, इंग्लिश और कंप्यूटर को शामिल किया। तो पांच टेस्ट तो आपको ऐसे मिलेंगे जिसमें टॉपिक वाइज भी आपको मिल जाएंगे, और दस टेस्ट हमने ऐसे रखे हैं जो फुल लेंथ टेस्ट होंगे, यानी टोटल पंद्रह जो टेस्ट हमारा जो मेन टेस्ट सीरीज चल रही थी उसके पंद्रह लास्ट के जो टेस्ट थे हमने उसका एक अलग सेक्शन बना दिया। तो पंद्रह टेस्ट तो वो प्लस पांच टेस्ट हम सबको फ्री देने वाले हैं। ये बीस टेस्ट, पांच टेस्ट वो सभी के लिए, और ये जो पंद्रह टेस्ट है इसकी प्राइस हमने अभी कम करके इसको केवल दो सौ रुपये रख दिया। पहले जिसकी चार सौ थी इसका आधा हमने इसका रख दिया क्योंकि आधे टेस्ट हो चुके हैं। तो अगर कोई आधे टेस्ट भी लेना चाहे, पहले चार सौ रुपये उसकी प्राइस थी, पूरा लेना चाहे तो वो भी अवेलेबल है, लेकिन अगर आप आधा लेना चाहे, अब लास्ट टाइम बचा है, मैं आपको ये कहूंगा कि ये जो पंद्रह टेस्ट प्लस पांच टेस्ट, ये फुल लेंथ, यानी पंद्रह तो आपको फुल लेंथ टेस्ट मिल जाएगा और पांच आपको टॉपिक वाइज भी इसमें भी अवेलेबल हो जाएंगे। ये लास्ट टाइम पर आपको ये बीस टेस्ट देखकर तो जरूर जाना चाहिए। इस बीस टेस्ट में लगभग आप मान के चलिए यहाँ पर एक सौ पचास इंटू बीस, इसका मतलब तीन हजार प्रश्न, तीन हजार महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन आपको यहाँ पर मिल जाएगा व्याख्या सहित। और एक अनाउंसमेंट और कर देता हूं मैं, न्यू ईयर से पहले ही आपको ये जो पांच टेस्ट मिलेंगे उसके साथ ही आपको एक तीन चार दिन के अंदर एक नया अपडेट आने वाला है। इसमें आपको ऐप के अंदर जो एक ऑप्शन की आपकी डिमांड थी कि हम क्वेश्चंस का कलेक्शन, जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है उसका एक कलेक्शन अलग से कर सके, तो हमने एक फेवरेट क्वेश्चन नाम से फेवरेट का एक अलग से ऑप्शन आपको मिल जाएगा। वहां पर फेवरेट पे क्लिक करने पर आपके जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसका एक साथ कलेक्शन हो जाएगा। तो मेरा ये मानना है कि एग्ज़ाम से पहले आपको ये 20 टेस्ट देकर ज़रूर जाना चाहिए। ये 20 टेस्ट जो अगर आप देंगे तो ये 20 टेस्ट आपके कम से कम, मैं बता रहा हूँ कि आपके 20 नंबर तक बढ़ा सकते हैं। तो मेरी आपको एक सजेशन रहेगा कि आप ये 20 टेस्ट तो लास्ट में देकर जरूर जाएं। अभी यह नहीं देखें कि इसका दो सौ रुपये तो बहुत एक नॉमिनल सा चार्ज है। दो सौ रुपये अगर आपको एक नौकरी मिलती है पटवारी जैसी एक बहुत अच्छी नौकरी, तो उसके सामने ये बहुत कम है। कई कैंडिडेट मुझे पता अभी भी कहेंगे कि दो सौ रुपये भी ज़्यादा है, पर मुझे नहीं लगता कि ये कोई बहुत ज़्यादा है। दो सौ रुपये में आपको लगभग आप तीन हज़ार क्वेश्चन अगर आप प्रैक्टिस करके जाते हैं तो आपको एग्जाम में बहुत बेनिफिट इसका मिलने वाला है। अगर आप इस बार सिलेक्शन के लिए जा रहे हैं, श्योर सिलेक्शन चाहते हैं, तो ये आपको ज़रूर देना चाहिए अपने एक ब्राइट फ्यूचर को इंश्योर करने के लिए। और जो हाई कोर्ट एलडीसी पूछ रहे हैं वो भी हम बहुत जल्द इसको भी शुरू करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहले भारतीय राजव्यवस्था में जो भी प्रथम व्यक्तित्व रहे हैं उनकी बात करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट व्यक्तित्व इसमें आएंगे जिसके बारे में एग्जाम में सवाल पूछे जाते हैं। लेकिन सबसे पहले जो बेसिक जो मैं आपको बता रहा हूं, ये जानकारी तो मैं मानता हूं कि सभी को होनी ही चाहिए और आप सबको होगी भी, कि देश के प्रथम राष्ट्रपति, देश के पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, 24 जनवरी 1950 को ये अपना पद धारण करते हैं। अब और 26 जनवरी, अगर हम 26 जनवरी को मानते हैं कि 26 नवंबर को हमारा गणतंत्र लागू हुआ, गणतंत्र लागू होने का ही मतलब ये है कि हमारे पहले राष्ट्रपति हमको यहाँ पर मिल जाते हैं 26 जनवरी को, ठीक है। इसके बाद पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, एकमात्र राष्ट्रपति जिन्होंने दो बार कार्यकाल रहा है, 1950 से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक। क्लियर हो गया। 1950 से लेकर उन्नीस सौ बावन तक एक तरह से ये मनोनीत थे, न कि निर्वाचित थे। निर्वाचन उनका उन्नीस सौ बावन में होता है, तो उन्नीस सौ बावन से बासठ दो कार्यकाल 10 साल के लिए, और दो साल का कार्यकाल पहले इनका था, यानी टोटल 12 साल का कार्यकाल, अब तक का सर्वाधिक कार्यकाल भी इन्हीं का रहा है। इसके बाद पहले मुस्लिम राष्ट्रपति की बात करें तो पहले मुस्लिम राष्ट्रपति कह सकते हैं, पहले अल्पसंख्यक राष्ट्रपति भी कह सकते हैं, एक ही बात हो गई। तो पहले मुस्लिम राष्ट्रपति हो गए डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो वास्तव में देश के तीसरे राष्ट्रपति थे। तो देश के तीसरे राष्ट्रपति और देश के पहले मुस्लिम राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन। इसके बाद अगर हम बात करते हैं देश के पहले सिख राष्ट्रपति, देश के पहले सिख राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह। ज्ञानी जैल सिंह देश के पहले सिख राष्ट्रपति होते हैं।
श्रीमती इंदिरा गांधी जी जिसमें प्रधानमंत्री थी, उनको यहाँ पर राष्ट्रपति बनाया गया। बाद में राजीव गांधी जी के समय पर ये राष्ट्रपति रहे थे। क्लियर? तो देश के पहले सिख राष्ट्रपति ये रहे थे। उसके पहले ये होम मिनिस्टर भी रह चुके थे हमारे देश की सरकार में, गृह मंत्री रह चुके थे। प्रथम उपराष्ट्रपति ये भी आप सभी जानते होंगे, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन देश के पहले उपराष्ट्रपति थे। उन्नीस सौ बासठ में देश के दूसरे राष्ट्रपति भी ये बने थे। देश के पहले प्रधानमंत्री उन्नीस सौ सैंतालीस से पंडित जवाहरलाल नेहरू देश के पहले प्रधानमंत्री थे। उन्नीस सौ सैंतालीस, nineteen forty seven to sixty four, सत्रह साल ये देश के प्रधानमंत्री रहे और अब तक का सबसे लंबा कार्यकाल इन्हीं का रहा है। अब बात करते हैं पहले कार्यवाहक प्रधानमंत्री गुलजारी लाल नंदा। दो बार ये कार्यवाहक प्रधानमंत्री रहे। पहली बार जब पंडित जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु होती है तब भी इनको कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाया जाता है। उसके बाद लाल बहादुर शास्त्री जब उनकी मृत्यु हो जाती है तब भी गुलजारी लाल नंदा को कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाया जाता है। दो ही बार देश में ऐसा हुआ कि किसी को कार्यवाहक प्रधानमंत्री बनाया गया और दोनों बार जो वरिष्ठ नेता थे गुलजारी लाल नंदा उनको बनाया गया। उसके बाद बात करते हैं प्रथम उप प्रधानमंत्री। अब यहां से एक इंपॉर्टेंट बात, सवाल एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, हमारे देश के संविधान में क्या उप प्रधानमंत्री का या उप मुख्यमंत्री पद का उल्लेख है क्या? तो इसका जवाब है नहीं। कहीं पर भी प्रधानमंत्री का, राष्ट्रपति का, हर पद का हमें उल्लेख मिलता है, लेकिन उप प्रधानमंत्री या उप मुख्यमंत्री जैसा कोई भी पद संविधान में उल्लेखित नहीं है। हालांकि हमारे देश में उप प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं अलग-अलग, ठीक है। तो पहले उप प्रधानमंत्री सरदार वल्लभ भाई पटेल को बनाया गया, उन्हें उप प्रधानमंत्री का पद दिया गया और वो गृह मंत्री भी थे। उनका मंत्रालय तो गृह मंत्रालय था, लेकिन उनको उप प्रधानमंत्री। देखो ये उप प्रधानमंत्री और उप मुख्यमंत्री कब बनते हैं? जब प्रधानमंत्री पद के दो समान दावेदार हो जाते हैं तो प्रधानमंत्री तो एक ही बन सकता है। तब फिर इस तरह से एक तरह से ये एक राजनीतिक पद इसको मान सकते हैं। जब पावर को यहाँ पर आपको डिस्ट्रीब्यूट करना हो इस तरह से, तो दो समान दावेदार हो जाते हैं तो फिर एक को प्रधानमंत्री बनना होता है और दूसरे को उप प्रधानमंत्री का पद दे दिया जाता है। आप जहां पर भी देखेंगे उप मुख्यमंत्री वो इसी कारण से बनता है, पावर शेयरिंग के लिए। क्लियर हो गया। इसके बाद बात करते हैं प्रथम मुख्य न्यायाधीश। यहां से बहुत इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है। देश के पहले चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया, भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश हीरालाल जे कानिया, ये आपको याद होना चाहिए, यहाँ से सवाल पूछे जाते हैं। देश के प्रथम लोकसभा स्पीकर, लोकसभा के पहले अध्यक्ष जीवी मावलंकर, गणेश वासुदेव मावलंकर देश के पहले लोकसभा अध्यक्ष रहते हैं उन्नीस सौ बावन से। उसके बाद देश के पहले मुख्य चुनाव आयुक्त, प्रथम मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थे? तो इनका आंसर है सुकुमार सेन। आपको मुझे कमेंट में लिखकर बताना है कि वर्तमान में हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त कौन हैं। क्लियर। नेक्स्ट, अब यहां पर यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है ग्यारह नंबर पर प्रथम महिला मुख्य चुनाव आयुक्त। हमने मुख्य चुनाव आयुक्त की तो बात कर ली थी, अब प्रथम महिला मुख्य चुनाव आयुक्त की हम बात करेंगे।
तो पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त थी, और ध्यान देना ये कार्यवाहक फुल टाइम नहीं रही थी, कार्यवाहक रही थी, मुश्किल से इनको सोलह दिन के लिए बनाया गया, ये सोलह दिन के लिए रही थी, यानी कार्यवाहक रही थी, उस पद पर कोई था नहीं, तो ये सदस्य थी मुख्य, ये जो निर्वाचन आयुक्त आयोग में एक सदस्य थी, तो उनको कुछ समय के लिए यहाँ पर कार्यवाहक मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया दिया। नाम था वी एस रमा देवी, याद रखना इसको, वी एस रमा देवी। 1990 के आसपास जब टी एन शेषन साहब बनते हैं हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त, तो जस्ट उनके पहले उनके पहले 16 दिन इनको यहाँ पर मुख्य चुनाव आयुक्त बनाया जाता है। इसके बाद आता है 12 नंबर पर प्रथम महिला लोकसभा सचिव, इसको महासचिव कर सकते हैं, लोकसभा के महासचिव बोला जाता है, महासचिव का पद होता है, सचिव नहीं है, महासचिव का पद है। तो 12 नंबर पर प्रथम महिला लोकसभा महासचिव, ये अभी हाल ही में बनी थी 2017 में, आज़ादी के बाद। ये आप समझो कि यहाँ पर लगभग 70 साल बाद किसी पहली बार किसी महिला लोकसभा की महासचिव कोई महिला बनी थी 2017 में, क्योंकि हमारे उस समय आप देखेंगे 2017 में जो लोकसभा अध्यक्ष थी वो भी एक महिला थी, सुमित्रा महाजन थी, और बाद में लोकसभा की महासचिव ये एक सीनियर ias ऑफिसर होती है। लोकसभा का जो सेक्रेटरीट है, उनका जो सब लोकसभा का पूरा प्रशासनिक कार्यभार संभालते हैं वो यही संभालते हैं महासचिव, तो वो बनी थी स्नेहलता श्रीवास्तव 2017 से। क्लियर। इसके बाद आते हैं प्रथम कमांडर इन चीफ। पहले जब देश आज़ाद हुआ तब यहाँ पर कमांडर इन चीफ का पद था सेना में सबसे ऊपर, तो 1 जनवरी 1948 से 14 जनवरी उन्नीस सौ उनचास, ये शुरू के दो तो हमारे यहाँ पर अंग्रेज अधिकारी रहे थे वायुसेना में भी और थल सेना में, तो उनका नाम था जनरल सर राय बुचर। पहले थल सेना अध्यक्ष कौन थे, आगे हम अब इसकी बात करेंगे, ठीक है। जनरल सर राय बुचर, इनके बाद फील्ड मार्शल आते हैं जेएम करियप्पा, वो आते हैं, उनके बाद जो थल सेना अध्यक्ष का पद आता है वो हम आगे बात करेंगे। अब यहां पर बात करते हैं प्रथम नेता विपक्ष, नाम था इनका राम सुभग सिंह। प्रथम नेता विपक्ष की मैं बात कर रहा हूं। आपको पता है कि लोकसभा में विपक्ष का नेता, उनको वैसे मान्यता मिली 1977 से, 1977 से, लेकिन जब कांग्रेस का विभाजन होता है, कांग्रेस दो हिस्सों में बढ़ जाती है, एक तो श्रीमती इंदिरा गांधी कांग्रेस अलग हो जाती है और एक जो कांग्रेस थी वो जो ओल्ड पार्टी जिसको कहते हैं कांग्रेस की ओल्ड ओ पार्टी, वो अलग हो जाती है, कांग्रेस का विभाजन हो जाता है 1969 में। तो जो मुख्य पार्टी होती है जिनका नेतृत्व श्रीमती इंदिरा गांधी करती है, वो उनके पास सरकार रहती है और बाकी जो ओल्ड कांग्रेस होती है वो विपक्ष में बैठती है। तो उनके जो विपक्ष के नेता बनाए जाते हैं वो है राम सुभग सिंह, 1969 में ये बैठे थे। लेकिन ध्यान देना, ये मान्यता प्राप्त नेता इनको नहीं कहा जाता है। क्यों नहीं कहा जाता? क्योंकि उस समय विपक्ष के नेता को कोई ऐसा पद बनाया नहीं गया था। आगे हम बात करेंगे कि मान्यता प्राप्त प्रथम विपक्षी नेता कौन थे, तो यहाँ पर आगे यहाँ पर लिखा गया, आगे इसमें हम इस पर बात करेंगे। इसके बाद प्रथम महिला ias अधिकारी, प्रथम महिला ias अधिकारी, इनका नाम है अन्ना जॉर्ज। आपने प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी के बारे में बहुत पढ़ा होगा।
श्रीमती किरण बेदी प्रथम महिला आईपीएस अधिकारी, वर्तमान में पुडुचेरी के राज्यपाल भी हैं। किरण बेदी के बारे में हम सबने पढ़ा है, लेकिन पहली महिला ias अधिकारी के बारे में हमें बहुत कम नॉलेज होती है और ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल भी है। मैं आपको बताता हूँ, पिछले साल 2019 में जो RAS मुख्य परीक्षा हुई थी, दो हज़ार आर एस, दो हज़ार उन्नीस में जो RAS का मेंस एग्जाम हुआ था, उसमें इनके बारे में सवाल आया था। दो नंबर का सवाल था, अन्ना राजम मल्होत्रा जो हाल ही में खबरों में रही थी, कौन थी उसके बारे में लिखिए, ठीक है। तो बहुत कम लोगों को इसके बारे में पता था, मैं भी उस समय नहीं लिख पाया था। बाद में मैंने जब सर्च किया तब पता चला कि ये अन्ना राजा मल्होत्रा देश की पहली महिला ias थी और हाल ही में उनका निधन हुआ था उस समय, इसलिए वो एग्जाम में सवाल पूछ लिया गया। तो आपको पता होना चाहिए, पहली महिला ias अधिकारी, इनका नाम वहां पर आया था अन्ना राजम मल्होत्रा, अन्ना राजम मल्होत्रा। तो राजम मल्होत्रा इनके हस्बैंड का सरनेम है, तो हस्बैंड का सरनेम यहाँ पर लगा हुआ। इनका मूल नाम अन्ना जॉर्ज था। ये देश की पहली महिला ias अधिकारी बनी थी। आप विकीपीडिया पर सर्च करना, इनके बारे में इंटरेस्टिंग कहानी आपको पता चलेगी। प्रथम महिला वकील अधिवक्ता, इनका नाम था कार्नेलिया सोराबजी। सोली सोराबजी का आपने नाम सुना होगा, बड़े फेमस हमारे यहाँ पर महान्यायवादी रहे हैं, तो उनसे जुड़े हुए प्रथम महिला वकील कार्नेलिया सोराबजी। इसके बाद प्रथम महिला जिला जज अन्ना चांडी, आपने अन्ना चांडी का नाम भी सुना होगा, देश की पहली महिला उच्च न्यायालय के जज, पहली बार हाई कोर्ट में कोई जज बनी है वो भी अन्ना चांडी, और देश की पहली महिला जो जज बनी है वो भी अन्ना चांडी। ये केरला से थी और केरल में ही यहाँ पर उस समय 1937 में एक जिला कोर्ट में यहाँ पर न्यायाधीश बनती है। उसके बाद जब देश आज़ाद होता है तो 1959 में केरल हाई कोर्ट में ये महिला जज बनती है। तो देश की पहली महिला जज बनने का सौभाग्य जो प्राप्त होता है वो अन्ना चांडी, क्रिश्चियन थी ये, और इनको यहाँ पर पहली बार हाई कोर्ट में जज बनाया गया था महिला जज के रूप में। इसके बाद सर्वोच्च न्यायालय की पहली महिला न्यायाधीश कौन बनी थी? तो ये बनी थी एम फातिमा बीबी 1989 में। ये पहली बार कोई सुप्रीम कोर्ट में यहाँ पर महिला जज बनती है, एम फातिमा बीबी इनका नाम था। अब यहाँ पर हम बात करते हैं किस राज्य में पहली गैर कांग्रेसी सरकार बनी थी। आज़ादी के बाद हर राज्य में लगभग कांग्रेस की सरकार ही बनती उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद, लेकिन पहली बार 1956 में केरल में ऐसा होता है कि कांग्रेस की सत्ता वहां से चली जाती है और वाम दल की कम्युनिस्ट पार्टी की यहां पर सरकार बनती है। देखो दुनिया में जहां पर भी अब तक कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार थी वो सारी के सारी वन पार्टी सिस्टम था, यानी वहां पर कोई लोकतंत्र नहीं था, बिना चुनाव के वहां पर सत्ता में थी। पूरी दुनिया में ऐसा पहली बार हुआ कि किसी कम्युनिस्ट पार्टी को चुनाव लड़कर सत्ता में आना पड़ा। तो पहली बार भारत में ऐसा होता है कि कम्युनिस्ट पार्टी चुनाव लड़कर सत्ता में आती है और वो आती है केरल में। दूसरा आपने यह भी पढ़ा था कि पहली बार भारत में कब किसी सरकार को हटा दिया जाता, बर्खास्त कर दिया जाता राष्ट्रपति शासन, तो यहाँ पर 1959 में जो बहुमत प्राप्त वामपंथ पार्टी थी, कम्युनिस्ट पार्टी थी, उनको वहां पर राष्ट्रपति शासन लगाकर बर्खास्त भी कर दिया जाता वापस 1959 में। ये भी सवाल एग्जाम में आ चुका है, पहली बार किस सरकार को यहाँ पर राष्ट्रपति शासन लगाकर बहुमत होते हुए भी बर्खास्त कर दिया गया, 1959 में केरल में ही कम्युनिस्ट पार्टी की सरकार को हटाया गया।
आठवीं अनुसूची में उल्लेखित प्रथम भाषा। अब यहाँ पर आठवीं भाषा में हमें पता है टोटल बाईस भाषा है। पहली भाषा कौन सी है? तो सीधी सा सिंपल सा है, वो अल्फाबेटिक क्रम में चल रही है, ए से लेकर चल रही है, तो ए में सबसे पहले असमिया आती है, इसलिए पहली भाषा हो जाएगी असमिया। अभी हमने बात करी थी मान्यता प्राप्त विरोधी दल के या विपक्ष की, विपक्ष के नेता। यहाँ पर हम बात करें मान्यता प्राप्त, अभी हमने बात की थी राम सुभग सिंह जी की, वो विपक्ष के पहले नेता कहलाते हैं, लेकिन उस समय विपक्ष के नेता को कोई मान्यता नहीं मिली थी। 1977 में, 1977 में जब मोरारजी देसाई की सरकार थी और कांग्रेस विपक्ष में थी, तब पहली बार विपक्ष के नेता का भी एक पद सृजित किया गया और यह नियम बनाया गया कि लोकसभा में जिस भी पार्टी को सत्ता पक्ष की पार्टी के अलावा 10% कम से कम जिसको वोट मिल जाएंगे और जो सबसे बड़ी पार्टी होगी वो विपक्ष का, वो विपक्ष की पार्टी होगी और वो अपना एक नेता बना सकती है। वो उसको कैबिनेट मंत्री के समान का दर्जा भी मिलेगा और कैबिनेट मंत्री के समान उसको कुछ अधिकार भी प्राप्त होंगे, सुविधाएं भी प्राप्त होगी। ठीक है, तो इस तरह का एक पद बनाया गया। तो पहली बार मान्यता प्राप्त विपक्षी नेता बनते हैं why we Chavan, जो कि कांग्रेस से बिलोंग करते थे। 1977 में उस समय सरकार में जो सत्ता पक्ष में थे वो मोरारजी देसाई की सरकार थी। भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री, पहली और एकमात्र भी कह सकते हैं, अभी तक एकमात्र महिला प्रधानमंत्री देश में रही है और वो रही है श्रीमती इंदिरा गांधी, जो 24 जनवरी 1966 को देश की प्रधानमंत्री बनती हैं। 10 जनवरी 1966 को लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हो जाती है और 11 जनवरी को, उसके बाद 11 जनवरी से 24 जनवरी तक गुलजारी लाल नंदा रहते हैं और उसके बाद श्रीमती इंदिरा गांधी यहाँ पर देश की प्रधानमंत्री बनती है। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति, ये भी आप जानते होंगे, श्रीमती श्रीमती प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। आपको ये भी पता होना चाहिए कौन से क्रम पर थी, ये 12वें नंबर की राष्ट्रपति थी भारत की। कब बनती है? दो पच्चीस जुलाई 2007। इससे पहले राजस्थान की पहली महिला राज्यपाल बनने का भी गौरव इनको प्राप्त हो चुका है। इसके बाद प्रथम थल सेना अध्यक्ष, नाम जनरल महाराज राजेंद्र। अब आप सोच रहे होंगे महाराज कहाँ से आएंगे, तो ये राज परिवार से संबंधित है। महाराज राजेंद्र सिंह जडेजा, इनका ये पूरा नाम था, जनरल महाराज राजेंद्र सिंह जडेजा। क्योंकि उसके पहले शाही परिवार से थे तो महाराज उनके एक प्रकार का कोई टाइटल नहीं था। आज़ादी के बाद किसी को भी कोई टाइटल नहीं दिया गया, लेकिन पहले से इनको नाम रखा गया, इसलिए कई जगह आपको यही दिखेगा जनरल महाराज राजेंद्र सिंह जडेजा। ये प्रथम थल सेना अध्यक्ष थे। अब बात करते हैं प्रथम वायुसेना अध्यक्ष, तो air marshal sir Thomas Amherst. तो ये एक अंग्रेज अधिकारी थे। अभी मैंने आपको बताया सर राय बुचर और वायुसेना के अध्यक्ष थे सर थॉमस एमहर्स्ट। प्रथम महिला मंत्री, पहली बार किसी महिला को जो मंत्री बनाया गया तो वो पहले कार्यकाल में, जो सरकार का कार्यकाल था उसमें बनी थी श्रीमती राजकुमारी अमृत कौर, और इनको स्वास्थ्य मंत्री बनाया गया। कई जगह इनके नाम से ही हॉस्पिटल भी बने हुए हैं। तो अमृत कौर, राजकुमारी अमृत कौर देश की पहली महिला मंत्री बनी थी और वह स्वास्थ्य मंत्री बनी थी।
ये सवाल भी कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है। स्वतंत्र भारत का पहला बजट किसने जारी किया था, किसने संसद में रखा था? तो यानी इसका मतलब है देश के पहले वित्त मंत्री कौन थे? तो देश के पहले वित्त मंत्री थे श्री आर शनमुखम शेट्टी। शेट्टी अधिकांश वैसे इनका नाम शनमुखम चेट्टी ये आता है, C H E double T Y ये इनका नाम है, तो शनमुखम चेट्टी कहना ज़्यादा ठीक रहेगा। पहले भारत रत्न प्राप्त करता, पहला भारत रत्न पुरस्कार किसको प्राप्त हुआ? तो यहाँ पर नाम आएगा डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन उन्नीस सौ चौवन में। उन्नीस सौ चौवन में जब वो देश के उपराष्ट्रपति थे, यानी राष्ट्रपति बनने से पूरे पहले इनको भारत रत्न मिल चुका था। अब यहाँ पर आपको एक बात और बताता हूँ, उन्नीस सौ चौवन में कुल तीन लोगों को भारत रत्न मिला था। तो कई बार ऐसा भी होता है कि पहले नाम में किसी और का नाम भी आ जाता है, जो बाकी दो हैं, एक तो वो थे C V Raman. C V Raman के बारे में आपको पता होना चाहिए। सी वी रमन के जन्म दिवस को ही 28 फरवरी को हम विज्ञान दिवस मनाते हैं। सी वी रमन एक भौतिक विज्ञानी थे जिनको 1930 में ही नोबेल पुरस्कार भी मिल चुका था। उन्नीस सौ चौवन में हमने इनको भारत रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया। इनके अलावा उन्नीस सौ चौवन में सी राजगोपालाचारी भी हैं। सी राजगोपालाचारी को भी उन्नीस सौ चौवन में ही भारत रत्न दिया गया। तो फिर पहले नंबर के, लेकिन ऑफिशियली पहले नंबर पर डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का नाम ही आता है। पूरी लिस्ट जब हम देखेंगे तो पहला नाम डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन का नाम लिखा आता है, इसलिए पहले नंबर पर यह हो सकते हैं। कभी कभार ऐसा हो सकता है जब ये ऑप्शन में नहीं है तो आप इनमें से किसी एक ऑप्शन में देखेंगे तो वो आपका आंसर हो जाएगा। देश की पहली महिला राज्यपाल, पूरे देश की हम बात कर रहे हैं, राजस्थान की या किसी स्टेट की बात नहीं कर रहे, पूरे देश में पहली बार कहीं महिला राज्यपाल बनी तो वो उत्तर प्रदेश की बनती है, श्रीमती सरोजिनी नायडू ये बनती है। क्लियर, सरोजिनी नायडू के बारे में। और पहली महिला मुख्यमंत्री वो भी उत्तर प्रदेश में ही बनती है उन्नीस सौ तिरसठ में, सुचेता कृपलानी। आपने आचार्य जे बी कृपलानी का नाम सुना होगा, उनकी धर्मपत्नी जी थी ये सुचेता कृपलानी, वो देश की पहली महिला मुख्यमंत्री बनती है। देश के जो प्रथम वित्त आयोग हैं उनके अध्यक्ष श्री के सी नियोगी। देश के पहले वित्त आयोग, अभी पंद्रहवां वित्त आयोग चल रहा है और उसका जो कार्यकाल रहेगा वो 2020 से लेकर 2025 तक यहाँ पर चलेगा। और उनके मैंने आपको पहले भी डिस्कस किया था कि पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष के बारे में आपको पता होना चाहिए, उनका नाम है एन के सिंह, श्री नंद किशोर सिंह, उनका पूरा नाम नंद किशोर सिंह है, ये भी आप ध्यान रख सकते हैं। कई बार पूरा नाम आने पर हमें पता ही नहीं रहता है कौन है। तो नंद किशोर सिंह जी हमारे देश के पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष, हमने प्रथम लोकसभा अध्यक्ष की बात कर ली थी, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष थे गणेश वासुदेव मावलंकर, लेकिन प्रथम लोकसभा उपाध्यक्ष की बात करें तो अनंत शयनम अयंगर, और यही बाद में देश के दूसरे लोकसभा अध्यक्ष भी बने थे। संविधान परिवर्तन के बाद पहला राज्य कौन सा बना, या फिर ये भी कह सकते हैं भाषाई आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा था? 1953, 1 नवंबर उन्नीस सौ तिरपन को आंध्र प्रदेश पहला राज्य बना मद्रास राज्य से अलग होकर, वो मद्रास राज्य बाद में तमिलनाडु हो जाता है।
इसके बाद भारत का पहला संविधान संशोधन ये होता है उन्नीस सौ इक्यावन में। 1950 में संविधान लागू हो जाता है और उन्नीस सौ इक्यावन अगले ही साल देश का पहला संविधान संशोधन होता है और नौवीं अनुसूची जोड़ी जाती है। क्लियर है, ये भी हम पढ़ चुके हैं, जब नौवीं अनुसूची हमने पढ़ा था तो उन्नीस सौ इक्यावन में पहला संविधान संशोधन होता है। ध्यान दीजिए उन्नीस सौ इक्यावन में हमारे संसद का गठन भी नहीं हुआ, अभी लोकसभा राज्यसभा जो है वो बनी नहीं है, क्योंकि पहला चुनाव उन्नीस सौ बावन में होता है। मार्च उन्नीस सौ बावन में देश का पहला चुनाव होता है, यानी कि संविधान सभा के जो सदस्य वही संसद के रूप में वहां पर काम कर रहे थे। पद पर रहते हुए दिवंगत होने वाले पहले राष्ट्रपति, बहुत इंपॉर्टेंट ध्यान में रखना, पद पर रहते हुए मृत्यु होने वाले राष्ट्रपति, तो पहले राष्ट्रपति थे डॉक्टर जाकिर हुसैन, जो पहले मुस्लिम राष्ट्रपति भी थे। और दूसरे राष्ट्रपति, ये भी आपको पता होना चाहिए, दूसरे राष्ट्रपति थे डॉक्टर फखरुद्दीन अली अहमद, ये दूसरे राष्ट्रपति थे जिनकी पद पर रहते हुए मृत्यु हुई। एक सवाल और यहाँ पर, ये REET में भी पूछा गया, पद पर रहते हुए जिनकी मृत्यु हो गई थी ऐसे पहले और एकमात्र उपराष्ट्रपति, एकमात्र ऐसे उपराष्ट्रपति जिनके पद पर रहते हुए मृत्यु हो गई और एकमात्र है और वही पहले होंगे, तो उनका नाम था के कृष्णकांत। के कृष्णकांत, एक बार आप देख लेना इसको, ये लगभग मेरे ख्याल से दसवें उपराष्ट्रपति थे भारत के। भैरव सिंह जी शेखावत जो उपराष्ट्रपति बने थे उनके जस्ट पहले यही थे, तो के कृष्णकांत इनका नाम था। और ये REET एग्जाम में सवाल पूछा जा चुका है। ये पहले और एकमात्र उपराष्ट्रपति जिनके पद पर रहते हुए मृत्यु हुई। देश की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष ये थी श्रीमती मीरा कुमार। मीरा कुमार देश की पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष थी। इनके बाद जो बनी थी वो थी श्रीमती सुमित्रा महाजन, वो दूसरी लोकसभा अध्यक्ष थी। देश के प्रथम मुख्य सूचना आयुक्त वजाहत हबीबुल्ला, 2005 में हमारा सूचना का अधिकार कानून लागू हुआ, 2005 में सूचना आयोग बना था और पहले मुख्य सूचना आयुक्त बनते श्री वजाहत हबीबुल्ला। प्रथम नीति आयोग के अध्यक्ष, ध्यान देना नीति आयोग के अध्यक्ष हमेशा देश के प्रधानमंत्री होते हैं और प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी देश के पहले नीति आयोग के अध्यक्ष बने थे। नीति आयोग की स्थापना हुई थी 1 जनवरी 2015 से। किसके स्थान पर हुई थी? योजना आयोग के स्थान पर, जो 1950 में बना था। पहले अध्यक्ष बने श्री नरेंद्र मोदी। पहले उपाध्यक्ष कौन बने थे? उपाध्यक्ष का नाम ज्यादा पूछा जाता है, तो उपाध्यक्ष बने थे श्री अरविंद पनगढ़िया। मुझे आप कमेंट में लिखकर बताएंगे वर्तमान में नीति आयोग के अध्यक्ष कौन है और उसके सीईओ कौन है। क्लियर? तो ये थे अब तक भारत के जो भी हमने महत्वपूर्ण पहले पद पर रह चुके हैं, पहली बार जो पद पर है उनके बारे में बात की। अब कुछ राजस्थान की बात कर लेते हैं। राजस्थान के कोई पहले प्रथम व्यक्तित्व रहे उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री आप जानते हैं श्री हीरालाल शास्त्री जी रहे।
ये मनोनीत हुए थे। ध्यान रखना, अभी चुनाव नहीं हुआ, चुनाव उन्नीस सौ बावन में होता है सभी पूरे देश में। तो 1948 से लेकर 30 मार्च 1948, 30 मार्च राजस्थान दिवस, वृहद राजस्थान बना था। जयपुर, जोधपुर, ये जो बड़ी रियासत थी, इनका एकीकरण हुआ। 5 जनवरी उन्नीस सौ इक्यावन तक ये रहे थे। बाद में कुछ मतभेद होने के कारण इन्होंने अपना पद त्याग कर दिया था। राजस्थान के प्रथम निर्वाचित मुख्यमंत्री, ये अलग से सवाल पूछा जाता है कि पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री कौन बने थे, तो श्री टीकाराम पालीवाल थे, वो देश के पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री बने और मार्च से लेकर अक्टूबर यानी लगभग सात आठ महीने ये इस मुख्यमंत्री पद पर रहे। बाद में जय नारायण व्यास वापस आ जाते हैं, वो मुख्यमंत्री बन जाते हैं उन्नीस सौ बावन से। तो 3 मार्च उन्नीस सौ बावन से 31 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन तक, और ये चौथे मुख्यमंत्री थे। पहले हीरालाल शास्त्री थे, दूसरे सी एस वेंकटाचार्य थे, तीसरे जयनारायण व्यास थे और चौथे मुख्यमंत्री टीकाराम पालीवाल बने। लेकिन पहले निर्वाचित मुख्यमंत्री बनने का गौरव टीकाराम पालीवाल को ही प्राप्त हुए। इसके पीछे रीजन ये था कि जयनारायण व्यास बड़े पॉपुलर नेता थे, लेकिन जयनारायण व्यास अपना चुनाव हार जाते हैं। अपना चुनाव हारने के कारण वो विधानसभा में नहीं पहुंच पाते हैं। तो उसके बाद जो टीकाराम पालीवाल थे उनको यहाँ पर मुख्यमंत्री बनाया जाता है। बाद में जयनारायण व्यास उपचुनाव, किशनगढ़ से उपचुनाव लड़कर वापस विधानसभा में पहुंचते हैं और उन्नीस सौ बावन से वो वापस मुख्यमंत्री बन जाते हैं। उन्नीस सौ बावन से चौवन तक वो मुख्यमंत्री रहते हैं और उन्नीस सौ चौवन के बाद मोहनलाल सुखाड़िया जी राजस्थान के प्रधानमंत्री बनते हैं और सत्रह साल तक लगातार वही मुख्यमंत्री बने हुए रहते हैं। इसके बाद तीन नंबर पर राजस्थान के पहले राज्यपाल श्री गुरुमुख निहाल सिंह, देश राजस्थान के पहले राज्यपाल गुरुमुख निहाल सिंह ये बनते हैं उन्नीस सौ छप्पन से। इसके पहले यहाँ पर राजस्थान में राज प्रमुख का पद था। जो हमारे अंतिम राज प्रमुख रहे थे वो थे अंतिम राज प्रमुख इनको कह सकते हैं तो सवाई मान सिंह द्वितीय जो जयपुर के थे। और उसके बाद राज प्रमुख का पद समाप्त कर दिया जाता है उन्नीस सौ छप्पन से सातवां संविधान संशोधन करके, और पहली बार राजस्थान में राज्यपाल का पद सृजित होता है उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ बासठ तक ये अपने पद पर रहे लगभग साढ़े पाँच साल। और अब तक के जितने भी राज्यपाल रहे उनमें से सबसे लंबा कार्यकाल इन्हीं का रहा। अब तक जो भी कार्यकाल रहे उनका राज्यपाल रहे उनका कार्यकाल या तो पाँच साल रहा या पाँच साल से कम ही रहा है, इनका साढ़े पाँच साल रहा। मैंने आपको पहले भी बताया राज्यपाल राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर रहते हैं, नियत कार्यकाल नहीं होता है, सामान्यतः कार्यकाल पाँच वर्ष का होता है। इसके बाद बात करते हैं राजस्थान के प्रथम मुख्य न्यायाधीश। जब हम राजस्थान की बात करें इसका मतलब हम हाई कोर्ट की बात कर रहे हैं। High court, Rajasthan high court के पहले मुख्य न्यायाधीश श्री कमलकांत वर्मा। राजस्थान के पहले विधानसभा अध्यक्ष श्री नरोत्तम जोशी, एग्जाम में पूछा जा चुका है यह सवाल। राजस्थान के प्रथम पुलिस महानिरीक्षक आईजी जो राजस्थान के रहे, आईजी ऑफ पुलिस के बनर्जी। राजस्थान के प्रथम डीजी, पहले पुलिस महानिदेशक DG of police, director general of police इनको कहा जाता है, रघुनाथ सिंह जी रहे थे। इसके बाद राजस्थान की पहली महिला मुख्यमंत्री पहली भी कहेंगे और एकमात्र भी कहेंगे श्रीमती वसुंधरा राजे। ये राजस्थान की दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं, यानी 10 साल तक का इनका कार्यकाल रह चुका है। 2003 में पहली बार बनती है, 2003 से 2008 और बाद में 2013 से 2018 इनका दूसरा कार्यकाल रहा था। क्लियर? तो राजस्थान की पहली महिला, पहली और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री श्रीमती वसुंधरा राजे। राजस्थान की पहली महिला राज्यपाल प्रतिभा पाटिल, श्रीमती प्रतिभा पाटिल, मैंने आपको बताया था राष्ट्रपति बनने से पहले राजस्थान की राज्यपाल भी रह चुकी थी 8 नवंबर 2004 से 21 जून 2007। और राजस्थान की पहली महिला विधानसभा अध्यक्ष, इनका नाम था सुमित्रा सिंह। ये कब रही थी? जब श्रीमती वसुंधरा राजे का पहला कार्यकाल आता है 2003 से 2008, उसी विधानसभा के दौरान सुमित्रा सिंह हमारे यहाँ पर विधानसभा की अध्यक्ष थी। यानी कि मुख्यमंत्री भी महिला थी, महिला विधानसभा अध्यक्ष थी वो भी एक तरह की महिला थी, और जो राज्य की राज्यपाल थी वो भी एक महिला थी। यानी तीन महत्वपूर्ण पदों पर महिला ही आसीन थी उस समय। और उस समय तो कंडीशन ऐसी थी, मैं आपको बताता हूँ, दो हज़ार, मैं आपको 2007 की, 2003, एक तरह से ये कह सकते हैं, 2004 से 7 कह सकते हैं। 2007 4 से लेकर 2007 राजस्थान की महिला जो मुख्यमंत्री थी वो भी महिला थी, राजस्थान की जो राज्यपाल थी वो भी महिला थी, राजस्थान की जो विधानसभा अध्यक्ष थी वो भी महिला थी, और देश में जिनके हाथ में शासन था वो भी महिला थी, श्रीमती सोनिया गांधी। हालांकि प्रधानमंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह थे, ये बात आप ध्यान रखेंगे। शासन यानी नीचे से लेकर ऊपर तक महिलाओं के हाथों में पूरा देश का शासन था, है ना। तो 2007 का वो एक तरह का काल था जिसमें सब जगह महिलाएं आसीन थी। नेक्स्ट, राजस्थान की पहली महिला विधानसभा उपाध्यक्ष, इनका नाम था तारा भंडारी। ये कुछ समय के लिए रही थी उन्नीस सौ अंठानवे में। ये भारतीय जनता पार्टी की नेता थी और इनको उपाध्यक्ष बनाया था, कुछ थोड़े से समय के लिए रही थी ये। इसके बाद राजस्थान की पहली महिला मंत्री की बात करें तो वो आएंगी कमला बेनीवाल। ये पहली बार किसी महिला को मंत्री बनाया गया, उपमंत्री इनको बनाया गया था। राजस्थान की पहली महिला विधायक यशोदा देवी, पहली महिला विधायक यशोदा देवी बांसवाड़ा से विधायक बनकर आई थी। इसके बाद राजस्थान से पहली लोकसभा अध्यक्ष, यहाँ पर पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष लिख सकते हैं, महिला के रूप में पहली महिला लोकसभा अध्यक्ष महारानी गायत्री देवी, जो मानसिंह द्वितीय थे उनकी धर्मपत्नी थी महारानी गायत्री देवी, और ये पहली बार यहाँ पे महिला के रूप में लोकसभा सदस्य बनती है। प्रथम महिला राज्यसभा सांसद की बात करें तो श्रीमती शारदा भार्गव, जो पहली बार महिला के रूप में राज्यसभा सांसद बनी थी। पहली महिला जिला प्रमुख की बात करें, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जा चुका, राजस्थान की पहली महिला जिला प्रमुख ये बनी थी श्रीमती नगेंद्र बाला। इनका क्षेत्र हाड़ौती और कोटा की जिला प्रमुख बनी थी। आप कोटा लिख सकते हैं, कोटा जिले की जिला प्रमुख बनी थी 1960 में। उन्नीस सौ उनसाठ में हमारे यहाँ पर पंचायती राज लागू होता है और 1960 में ये कोटा की जिला प्रमुख बनती है और ये स्वतंत्र सेनानी रह चुकी है। आपने केसरी सिंह बारहठ का नाम सुना होगा, ये केसरी सिंह बारहठ की पोत्री थी। तो श्रीमती नगेंद्र बाला ये भी स्वतंत्रता सेनानी रह चुकी है देश की और आज़ादी की लड़ाई लड़ी थी और बाद में देश आज़ाद होने के बाद ये पहली जिला प्रमुख भी बनी थी। और लास्ट में दो और महिलाओं के बारे में जान लेते हैं। राजस्थान की दो महिला, राजस्थान की पहली महिला पायलट, ये भी खूब नाम आता है किताबों में आपने पढ़ा होगा, नम्रता भट्ट। और राजस्थान की पहली महिला फ्लाइंग ऑफिसर का नाम आता है श्री सुश्री निवेदिता। ये दो नाम यहाँ पर आते हैं, इनको भी आप ध्यान में रखेंगे, नम्रता भट्ट और निवेदिता। तो इस वीडियो में मैंने कोशिश की, आज का वीडियो हो सकता है थोड़ा सा लंबा हो, लेकिन इस वीडियो में हमने भारत के भी और राजस्थान के भी जो भी पहले बार पद पर रहे उनके बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस किया। ये वीडियो एग्जाम की दृष्टि से भी और वैसे भी आपको इन सब के बारे में नॉलेज होना ही चाहिए जो भी हमारे देश के प्रमुख व्यक्तित्व रहे। तो आज के वीडियो में इतना ही। आपको एक बात, जो Quality Education का ऐप है, मैंने आपको पिछली बार कहा था कि आपको इसको 5 स्टार रेटिंग देनी है, तो बहुत सारे साथियों ने इसको 5 स्टार रेटिंग भी दी है, तो इस सब के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इसी तरह से आप आपके जो कमेंट्स हैं आप वो लगातार वो भी कीजिए, वो भी हमें एक लगातार मोटिवेशन देते रहते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे। Thank you.